हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का कंपटीशन कम्युनिटी में स्वागत करती हूँ। लास्ट दो वीडियो से हम सेंटीमेंट यानी रस के बारे में पढ़ रहे हैं और दो पार्ट के हिसाब से हमने रस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को जान लिया था। आज रस भाग तीन के अंतर्गत हम उन चीज़ों को पढ़ेंगे जिनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपसे पूछ लिए जाते हैं। कुछ छोटी छोटी सी चीज़ें हैं उसे आपको समझना यहाँ पर आवश्यक है, क्योंकि उससे संबंधित प्रश्न आपकी परीक्षा में जब आते हैं तो आपको भटकाव महसूस होना नहीं चाहिए। सबसे पहली बात कि जितने भी संप्रदाय हैं साहित्य के अंतर्गत, उनमें सबसे प्राचीन संप्रदाय के तौर पर रस को माना जाता है। रस संप्रदाय के प्रवर्तक का दर्जा दिया गया है आचार्य भरत मुनि को। जब रस की बात की जा रही थी तो रसयुक्त वाक्य को ही काव्य माना गया था, लेकिन इसी रस से संबंधित रचनाओं को लिखने वाले कवियों में कुछ कवि ऐसे थे जो रस धारा के अंतर्गत का आचार्य थे और कुछ ऐसे थे जो रस विरोधी आचार्य माने जाते हैं। रस विरोधी आचार्य के अंतर्गत हम भामह को, दंडी को, वामन को, उद्भट को और रुद्रट को मानते हैं। रुद्रट को हम एक रस विरोधी आचार्य क्यों मानते हैं? क्योंकि जो रुद्रट है उनका कहना है कि किसी भी कविता को उस भाव को जगाने के लिए अलंकारों की आवश्यकता होती है। यानी कि अलंकार के आधार पर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि हमारे जो रुद्रट हैं वो अलंकार को ही विशेष तौर पर प्रभाव मानते हैं। और उसी में एक व्यक्ति और हैं जिसका नाम है भामह। तो रुद्रट और भामह ये दोनों ऐसे आचार्य हैं जिनके अनुसार अलंकार को काव्य की आत्मा माना गया है। इस कारण से इन दोनों के अनुसार अलंकार को काव्य की आत्मा मानने के लिए रस को अलंकार्य न मान करके अलंकार ही स्वीकार किया गया है कि रस रसवत अलंकार है और जो विभाव है उनके द्वारा उसी विभाव को ही रस माना गया है जो आलंबन और उद्दीपन होते हैं। वामन जो हैं उनके अनुसार रस को गुणों की कांति कहा है। ये जो वामन आचार्य हैं उन्होंने रस को ही गुणों की कांति कहा है। वो कहते हैं दीप सत्वम कांति ही, साथ ही रस को अलंकार की सीमा से हटाकर उन्हें गुण के साथ में उन्होंने जोड़ा है। इस आधार पर देखा जाए तो कुछ रस धारा के आचार्य थे जिसमें भट्ट लोल्लट और शंकुक और भट्ट नायक थे जो रसवादी काव्य धारा के आचार्य माने जाते हैं। आगे जाकर देखा जाए तो रुद्रट जिन्होंने अलंकार को प्रधानता दी थी उन्होंने शांत को, और प्रयान यानी कि प्रेयस यानी कि प्रेम नामक रस को जोड़कर उनकी संख्या जो पहले भरत मुनि ने आठ मानी थी उसकी संख्या उन्होंने दस कर दी थी। यानी कि जो शांत और प्रयान यानी कि प्रेयस मानकर रुद्रट के द्वारा इसकी संख्या दस कर दी गई थी। बहुत सारे भाषाविदों के द्वारा, आचार्यों के द्वारा रस को लेकर अलग अलग प्रकार की परिभाषा कही गई है। रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम, रसयुक्त वाक्य ही काव्य होते हैं। इसकी परिभाषा देने वाले माने जाते हैं हमारे भरत, आपके आचार्य विश्वनाथ। ठीक है, तो रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम किसकी कही हुई बात है? ये है आचार्य विश्वनाथ के द्वारा। कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, ये कहा है सुमित्रानंदन पंत के द्वारा। और अगले परिभाषा अगर देखा जाए तो काव्य वह है जो हृदय में अलौकिक आनंद या चमत्कार की सृष्टि करे, श्याम सुंदर दास के द्वारा इस काव्य के परिभाषित जो है किया गया। और सभी ने कहा है कि जो काव्य है रसयुक्त वाक्य को ही काव्य कहेंगे। यदि किसी कविता को पढ़ने सुनने देखने के बाद में किसी काव्य जो दृश्य और श्रव्य काव्य है इसका आनंद का अनुभव नहीं किया गया तो वह काव्य जो है केवल समय की बर्बादी मानी जाएगी। रस निष्पत्ति कैसे होती है? विभावानुभाव्याभिचारी संयोग आदि रस निष्पत्ति, यानी कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव है ना, और आपके विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव का यदि संयोग होता है तभी रस की निष्पत्ति होती है। तो किसी भी स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग होता है तो उस स्थायी भाव से उस रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। यह रस निष्पत्ति कब संभव होता है? यह तभी संभव होता है जब सहृदय यानी कि समाज में रहने वाले जो जनता है, नायक नायिका है, या जिनके मन में वो भाव जाग रहा है उसे ही सहृदय कहा जाता है। तो ये कहाँ होते हैं कि जब सहृदय के हृदय में स्थित रजोगुण, उनका तमोगुण का भाव तिरोहित होकर, दूर होकर सत्वगुण के भाव को जब उत्पन्न करने लगता है तो ममत्व और परत्व यानी कि मेरा और तुम्हारा, इस भाव को दूर करके सांसारिक भावना को, राग द्वेष को पूरी तरह से हटाकर जब उस स्थायी भाव को निश्चित तौर पर महसूस करने लगता है तो उस स्थायी भाव से निश्चित स्थायी भाव के द्वारा हमारी रस निष्पत्ति जो है वो होती है। अगली बात अगर देखा जाए तो और क्या कहता है, आचार्यों के द्वारा रस की प्रकारों को लेकर कुछ अलग-अलग मतभेद थे। आचार्य मम्मट कहते हैं कि रति, हास, शोक, क्रोध, भय, जुगुप्सा, निर्वेद, आत्मा और विस्मय नामक इनके द्वारा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ प्रकार के रस माने जाते थे, जिसको परिभाषित करते हुए क्या कहा गया था रतिर्हार्षश्च शोकश्च क्रोधोत्साहो भयं तथा जुगुप्सा विस्मयश्चेति स्थायी भावाः प्रकीर्तिता। निर्वेदः स्थायी भावो अस्ति शांतो अपि नवमो रसः। यानी कि रति, हास, शोक, क्रोध, उत्साह, भय, घृणा या जुगुप्सा, विस्मय के साथ में स्थायी भाव दिखाई देते हैं। निर्वेद स्थायी भाव से शांत रस की निष्पत्ति होती है और इस तरह नौ प्रकार के रस जो है वो माने जाते हैं। भरत मुनि कहते हैं कि भरत मुनि ने कहा कि निर्वेद को छोड़कर आठ प्रकार के रस भरत मुनि के द्वारा माना गया था, लेकिन परवर्ती काल में आधुनिक कालीन कवियों के द्वारा और उनके आचार्यों के द्वारा वात्सल्य का स्थायी भाव से, वत्सल का प्रभाव और भक्ति की भावना से भक्त वत्सल रति से ग्यारहवां स्थायी भाव भक्ति को स्वीकार किया गया और इस तरह वर्तमान समय में ग्यारह प्रकार के स्थायी भाव से ग्यारह प्रकार के रस निष्पत्ति जो है वो मानी जाती है। ठीक है, अब आते हैं आगे। भरत मुनि के अनुसार जो आपके संचारी भाव हैं उस संचारी भाव की संख्या तैंतीस मानी जाती है। तो वर्तमान में ग्यारह स्थायी भाव से ग्यारह रस और तैंतीस प्रकार के संचारी भाव माने जाते हैं, जिसमें देखा जाए तो निर्वेद, शंका, गर्व, चिंता, मोह, निषाद, दैत्य, असूय, मृत्यु, मद, आलस्य, भ्रम, उन्माद, चंचलता, अपस्मार। अपस्मार को ही मिर्गी कही जाती है, अपस्मार को ही मिर्गी कही जाती है। इसके अलावा भय, ग्लानि, पीड़ा, लज्जा, जड़ता, हर्ष, धृति, मति, अविग, आवेग, उग्रता, व्याधि, अमर्ष, निद्रा, अवहितता, स्वप्न, स्मृति, औत्सुक्य, त्रास, वितर्क, मरण, ये सब हमारे लिए आपके स्वेद यदि कहता है, ठीक है, स्वेद यानी कि पसीना कहता है। इसी प्रकार अगर वो कहता है आपका चेहरे का रंग उड़ जाना कहता है, तो ये सारे भाव हमारे लिए संचारी भाव की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अब आते हैं आगे। भरत मुनि का कहना है कि जिस प्रकार नाना प्रकार के खाद्य पदार्थ या खाद्य व्यंजन के संयोग से रस उत्पन्न होता है, उसी प्रकार नाना प्रकार के भाव जो मन के अंदर होते हैं, यदि उन्हीं का संयोग होता है तो रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र रचना जब की तो उसके छठवें और सातवें अध्याय में नाटक के चार अंग, जिसमें वस्तु, अभिनय, संगीत और रस थे, उनमें से रस को सबसे पहली प्रमुखता जो है उनके द्वारा दी गई थी। और इस तरह रस से संबंधित जो आपके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे उसकी चर्चा हमने यहाँ पर की है। अब रस से संबंधित प्रश्न किस प्रकार आते हैं और इसकी यहाँ पर चर्चा करेंगे। सबसे पहला प्रश्न क्या कहता है? सबसे पहला प्रश्न कहता है विभावानुभाव्याभिचारी संयोग आदर्श निष्पत्ति ही सूत्र है। कपिल मुनि का है कि भरत मुनि का है कि पंडित जगन्नाथ का है या अभिनव गुप्त का है? अभी मैंने बताया यह किसका है, भरत मुनि के द्वारा कहा गया है कि जो स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव है, ये रस के चार अंग हैं। जब ये चारों अंग एक दूसरे से मिल जाते हैं तो चारों अंगों के समावेश होने से ही रस निष्पत्ति जो है वो होती है। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है? अद्भुत रस के स्थायी भाव का नाम क्या है? क्या विस्मय है, क्या रति है, उत्साह है या इनमें से कोई नहीं? रति से तो श्रृंगार रस बनता है, उत्साह से हमारे लिए आपका वीर रस बनता है, तो विस्मय या आश्चर्य से हमारे लिए अद्भुत रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। शब्दार्थों सहितम काव्यम यह उक्ति किसकी है? क्या मम्मट की है, क्या कुंतक की है, भामह की है या चिंतामणि की है? तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमारे लिए इसकी उक्ति किसकी है कहते हैं, यह उक्ति हमारे लिए भामह के द्वारा जो है वो कही गई है कि शब्दार्थों सहितम काव्यम, कि यदि शब्द का अर्थ है रसयुक्त वाक्य है तो शब्दों का अर्थ है तो उसे ही काव्य कहा जाएगा, और ये कहा गया था भामह के द्वारा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रसयुक्त वाक्य ही खाली स्थान है। ऑप्शन ए अनुभूति, ऑप्शन बी भावानुभूति, ऑप्शन सी काव्य और ऑप्शन डी संयोग श्रृंगार। तो रसयुक्त वाक्य को ही काव्य कहा जाता है, यानी कि रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम। ठीक है, अब आते हैं आगे। आचार्य मम्मट और विश्वनाथ के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? क्या आठ है, क्या ग्यारह है, या सात है या नौ है? आचार्य मम्मट के अनुसार और आपके जो विश्वनाथ है उनके अनुसार रसों की संख्या नौ थी। आचार्य जो भरत मुनि है उनके अनुसार रस की संख्या आठ थी, लेकिन आधुनिक कालीन आचार्य और कवियों के द्वारा वहाँ दो प्रकार के रस और बढ़ा दिए गए, जिससे उनकी संख्या वर्तमान समय में ग्यारह मानी जाती है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में कौन वीर रस का स्थायी भाव है? या रति है कि उत्साह है कि हास्य है कि परिहास है? रति से तो श्रृंगार रस का निर्माण होता है, हास्य से हास्य रस का निर्माण होता है, परिहास जैसा कोई स्थायी भाव होता नहीं है, तो वीर रस का स्थायी भाव उत्साह को माना जाता है। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। स्थायी भाव को जागृत कराने वाले कारक कहलाते हैं। क्या वो अनुभाव है, क्या स्थायी भाव है, क्या संचारी भाव है, क्या ये विभाव है? स्थायी भाव क्या होते हैं? वे भाव जो मनुष्य के मन के भीतर सुप्त अवस्था में होते हैं, निश्चित माहौल पाकर जब ये स्थायी भाव जागते हैं तो उससे संबंधित रस का निष्कासन होता है। ठीक है, स्थायी भाव को जागृत कराने वाले कारक को विभाव कहा जाता है। ये विभाव दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं हमारे लिए आलंबन। इस आलंबन के दो पक्ष होते हैं, एक होता है आश्रय जिसके मन में भाव जागता है, और एक होता है विषय जिसको देखकर भाव जागते हैं। इसके विभाव के दूसरे पक्ष को उद्दीपन कहा जाता है। यह वह माहौल होते हैं जिसके द्वारा स्थायी भावों की जागृति होती है। ग्यारह प्रकार के स्थायी भाव वर्तमान में माने जाते हैं और संचारी भाव जो पानी के बुलबुले की तरह मन में बनते और फूटते रहते हैं, इनकी संख्या भरत मुनि ने तैंतीस मानी है। जब ये संचारी भाव जो पानी के बुलबुले की तरह मन में बनते और फूटते रहते हैं, जो आश्रय के मन में विषय को देखकर उद्दीपन के द्वारा जो वो महसूस करता है अपने चार प्रकार के अनुभवों से, यानी कि शारीरिक, आंगिक, कायिक और वाचिक अनुभव के द्वारा अपने भाव को प्रस्तुत करने का प्रयास करता है और उनके अनुभव से जिस स्थायी रस की स्थायी भाव की जागृति होती है, उससे से संबंधित रस का निष्कासन जो है वो होता है। तो स्थायी भाव को जगाने वाले कारक को विभाव कहा जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। शम किस रस का स्थायी भाव है? क्या भक्ति रस है, शांत रस है, करुण रस है या इनमें से कोई नहीं? तो देखा जाए तो शम यानी कि शांति का प्रभाव कहाँ प्राप्त होता है? हमारे शांत रस में होता है। तो शम किसका स्थायी भाव है कहता है? तो शम नामक स्थायी भाव अगर कह रहे हैं तो शम यानी कि निर्वेद, जहाँ मन जो है वो क्या हो जाता है? शांत हो जाता है। तो शम कहें या हम निर्वेद कहें तो इससे हमारे लिए शांत रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। ठीक है, अब आते हैं आगे। किस रस का संचारी भाव उग्रता, गर्व और हर्ष आदि है? क्या वो श्रृंगार रस है, क्या वो वीर रस है, क्या वो वात्सल्य है, क्या वो रौद्र रस है? उग्रता अगर देखा जाए तो उग्रता का भाव किसमें प्राप्त होता है? जहां पर हमारे पास उग्रता है, गर्व है और हर्ष है तो वीरता का भाव होता है। श्रृंगार में तो नायक नायिका का प्रेमपूर्ण चेष्टाओं का वर्णन है, वात्सल्य में अपने से छोटे के प्रति प्रेम का भाव है और रौद्र का मतलब तो क्रोध होता है। इसलिए उत्साह, उमंग, जोश, गर्व, हर्ष की प्राप्ति वीर रस में देखने को मिलती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में रस का चयन करें। प्रिय मृत्यु का अप्रिय महासंवाद पाकर विष भरा, चित्रस्थ थी निर्जीव सी हो रह गई हत उत्तरा। यहाँ पर क्या हास्य रस है कि वीर रस है कि रौद्र है कि करुण रस है? जी हाँ, यहाँ पर करुण रस का उदाहरण जो है देखने को मिला है। उत्तरा कौन थी? आपके अर्जुन की पुत्रवधू थी, यानी कि अभिमन्यु की पत्नी थी। जब युद्ध भूमि में अभिमन्यु की मृत्यु हुई तब वहां पर उनकी मृत्यु का जब उन्होंने अप्रिय महासंवाद सुना तो ऐसा लगा जैसे कि विष भरा प्यारा प्याला जो है उनके सामने ला दिया गया हो। चित्रस्थ थी यानी कि आंखें खुली की खुली रह गई थी, एकदम से निर्जीव सी हो गई थी और होकर उसका जो मनोभाव था पूरी तरह से एक व्याकुल और एक विह्वल महिला की तरह हो गई थी, यानी कि उनके दुख में हमारा मन भी दुखी हो रहा है, इसलिए वहां पर करुण रस की प्राप्ति जो है वो होती है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर।
निम्न में से रस के अंग हैं, निम्न में से रस के अंग हैं। क्या वो उपमेय, उपमान, साधारण धर्म या वाचक शब्द है? क्या वो उत्साह, क्रोध, हास या रति है? क्या वो स्थायी भाव है, विभाव है, अनुभाव है या संचारी भाव है? क्या वो पद, गण, यति और गति है? सबसे पहली बात कि रस के अंग कौन है अगर कह रहा है तो रस के चार अंग हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। स्थायी भाव वे भाव जो मन के अंदर सोई हुई अवस्था में होते हैं, निश्चित माहौल पाकर जागृत होते हैं, तो उससे संबंधित रस की निष्पत्ति होती है। विभाव स्थायी भाव को जगाने का कारण होता है, जिसके दो पक्ष हैं, आलंबन और उद्दीपन। आलंबन के दो पक्ष हैं, आश्रय और विषय। विभाव में उद्दीपन वाली माहौल के द्वारा जो अनुभव किया जाता है, जिसे संचारी भाव जो है वो स्थायी भाव को जागृत कराते हैं, तो ये रस के अंग माने जाते हैं। पद, यण, गण, यति ये हमारे छंद के अंग माने जाते हैं। ठीक है, इसी प्रकार अगर देखा जाए तो उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, वाचक शब्द ये हमारे लिए उपमा अलंकार के अंग माने जाते हैं। उत्साह, क्रोध, हास्य, रति ये तो हमारे लिए स्थायी भाव है। ठीक है ना। और इस तरह देखा जाए तो प्रश्न का उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का उत्तर होगा हमारे लिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर होगा हमारा सी। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव है? आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव है? क्या वो भयानक रस है? क्या वो अद्भुत रस है? क्या भक्ति रस है? क्या वो विभत्स रस है? आश्चर्य का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति की विचित्र वेशभूषा को देखकर, क्रियाकलाप को देखकर जब हमारे मन में उसके प्रति आश्चर्य का भाव जागृत हो तो वहाँ पर हमारे लिए अद्भुत रस जो है वो देखने को मिलता है। ठीक है, भयानक रस में भयानक घटनाओं का उल्लेख हो, वर्णन हो, दृश्य हो तो भयानक रस होता है। देवी देवता और इष्ट के अगर हम आराधना वाली बातों को सुनते हैं तो भक्ति रस होता है, और विभत्स रस का मतलब जो है घृणा या जुगुप्सा होती है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। मैया कशही बढ़ेंगी चोटी, कीती चार मोही दूध पियत भई, यह आजहू है छोटी। तू तो कहती बल्कि बेनी ज्यों है है लांबी मोटी, काढ़त गुहत नियावत ओछत नागिनी सी भुई लोटी। को कौन से आपके अलंग श्रृंगार रस के अंतर्गत आता है? क्या वो संयोग श्रृंगार है, क्या वो वात्सल्य रस है, क्या वो वियोग श्रृंगार है, या इनमें से कोई नहीं? आप सुन रहे होंगे तो इसको सुनते ही समझ में आ जाता है कि मैया यशोदा से बाल नटखट गोपाल जो है प्रश्न करता है कि मैया कशही बढ़ेंगी चोटी, कि मैया कैसे मेरी चोटी बढ़ेंगी, कीती चार मोही दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। मैं दिन भर में चार बार दूध पीता हूँ, फिर भी आज भी ये बाल छोटे हैं। तू जो कहती बल्कि बेनी ज्यों है है लांबी मोटी, कि तुम तो कहती हो कि मेरी बालों की जो बेनी है वो लंबी और मोटी है, काढ़त गुहत न्यावत ओछत नगिनी सी भुई लोटी, तो क्यों यह न तो बढ़ता है और न ही नागिन की तरह जमीन पर ये लोटता है। तो यहाँ पर एक छोटे बच्चे का अपनी माँ से पूछे जाने वाले प्रश्न के अनुसार यहाँ वहाँ पर वात्सल्य रस का प्रभाव देखने को मिलता है। अब आते हैं आगे। आलंबन के भेद हैं आश्रय और उद्दीपन, आश्रय और विषय, नायक और नायिका, आश्रय और संचारी भाव। तो आलंबन के दो भेद होते हैं। जिसके मन में वो भाव जागता है उसे कहा जाता है आश्रय, जिसको देखकर मन में भाव जागता है उसे विषय कहा जाता है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न क्या कहता है? भय, डर नामक स्थायी भाव से उत्पन्न रस कौन सा है? क्या वो विभत्स है, क्या वो भयानक है, क्या वो वात्सल्य है, क्या वो वीर रस है? तो भय और डर नामक स्थायी भाव से भयानक रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। संचारी भावों की संख्या कितनी मानी गई है? ऑप्शन ए तैंतीस, ऑप्शन बी छियासठ, ऑप्शन बी छियासी या ऑप्शन बी निन्यानवे। तो संचारी भावों की संख्या भरत मुनि के अनुसार तैंतीस मानी गई है, यानी कि थर्टी थ्री टाइप्स के आपके संचारी भाव हैं जो प्रयोग किए जाते हैं। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। रति नामक स्थायी भाव का किस रस में प्रयोग पाया जाता है? क्या वीर रस में, क्या करुण रस में, या श्रृंगार रस में, या हास्य में? रति नामक स्थायी भाव का प्रयोग जो है वह श्रृंगार रस में पाया जाता है। ठीक है, और श्रृंगार के दो पक्ष होते हैं, संयोग और वियोग। रे मन आज परीक्षा तेरी, अगला प्रश्न कहता है रे मन आज परीक्षा तेरी, सब अपना सौभाग्य मनावे, दरस परस निश्रेयस पावे, उद्धारक चाहे तो आवे, यही रहे तो आवे। यह किस रस का उदाहरण है? तो यहाँ किस रस का उदाहरण कह रहा है? तो ऑप्शन देता है संयोग श्रृंगार रस, वियोग श्रृंगार रस, भयानक रस या इनमें से कोई नहीं। इस पोयम को पढ़ने की कोशिश करते कि रे मन आज परीक्षा तेरी, कि रे मन आज तेरी परीक्षा है, सब अपना सौभाग्य को मना रहे हैं, दरस परस निश्रेयस पावे, जो दर्शन को प्राथमिकता देकर उनसे निश्रेयस, जो उनके जो बिना की श्रद्धा के साथ में उनके दर्शन को प्राप्त कर रहे हैं, उद्धारक चाहे तो आवे, यही रहे तो आवे। यानी कि यहाँ पर देखा जाए तो उद्धव शतक से इसका संबंध माना जा सकता है कि उद्धव शतक के अंतर्गत जब उद्धव गोपियों को समझाने के लिए आते हैं तो गोपियां उन्हें ही कहती हैं कि हे मन आज तेरी परीक्षा होगी, सभी अपने सौभाग्य को मना रहे हैं, जो बिना किसी श्रम के दर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, जो हमारा उद्धार करने के लिए हैं, अगर उनकी इच्छा होगी तो वो यहीं आएंगे, हम तो यहीं रहेंगे, उन्हें ही यहाँ आना होगा। तो कुल मिलाकर यहाँ वियोग श्रृंगार का प्रभाव देखने को मिल रहा है। अगले प्रश्न की ओर, यशोदा कृष्ण को झूला झुलावे, हलरावे दुलरावे लोरी गावे, इस वाक्य में कौन सा रस है? क्या वो श्रृंगार रस है, क्या वो वात्सल्य रस है, क्या करुण रस है, क्या वो वीर रस है? तो जी हाँ, माता यशोदा और कृष्ण का जहाँ भी वर्णन देखने को मिलता है वहाँ हमारे लिए आपके वात्सल्य रस का उदाहरण देखने को मिलता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि नायक नायिका प्रसंग किस रस में प्रयोग किया जाता है या नायक नायिका प्रसंग का किस रस में प्रयोग होता है? क्या वीर रस में, क्या श्रृंगार रस में, क्या भयानक में या रौद्र में? नायक नायिका का जो प्रसंग होता है उसका प्रयोग है जो होता है हमारे लिए श्रृंगार रस में, जहाँ नायक और नायिका एक दूसरे से मिल जाते हैं, जहाँ उनका प्रेम है, आलिंगन है, चुंबन है, एक दूसरे का दर्शन है, उनकी बातें हैं, उनकी चंचलता चपलता है, उत्सुकता है, उसके लिए मौसम भी एक खूबसूरत हो जाते हैं। बसंत का मौसम, कोयल की कूक, भंवरों का गुंजार, काली घटाएं प्रेमी युगल को एक दूसरे से मिलने के लिए आतुर बनाने लगते हैं, व्याकुल होने लगते हैं, उनके दर्शन करने की उत्सुकता बढ़ती जाती है, तो वहाँ पर श्रृंगार रस होता है। जहाँ ये मिलन है वहाँ संयोग श्रृंगार, और यही पक्ष यदि उनके मन में दुख और संताप का प्रभाव पैदा करते हैं तो विप्रलंब या वियोग श्रृंगार होता है। तो नायक नायिका से संबंधित उल्लेख कहीं भी किसी रचना में होगी तो उस रस को श्रृंगार रस कहा जाता है। अब आते हैं आगे, निर्वेद का गुण प्रायः किस रस में पाया जाता है या निर्वेद का गुण प्रायः किस रस में रहता है? श्रृंगार रस में कि करुण रस में कि शांत रस में या उपयुक्त सभी में? निर्वेद की अगर बात की जा रही है तो जब निर्वेद की बात की जाती है तो निर्वेद यानी कि जीवन की नश्वरता, शाश्वत सत्य और ऐसे प्रभाव जहाँ जीवन नाशवान है, ऐसे प्रभावों को देखा जाता है तो निर्वेद से शांत रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। और अगर देखा जाए तो श्रृंगार में रति होता है, करुण में हमारे लिए करुणा होती है, तो निर्वेद से शांत रस की निष्पत्ति होती है। अगले प्रश्न की ओर, जब किसी प्रिय वस्तु अथवा व्यक्ति आदि के अनिष्ट की आशंका या इनके विनाश से हृदय को जो क्षोभ होता है वहाँ किस रस की निष्पत्ति होती है? क्या रौद्र रस है, क्या भयानक रस है, कि करुण रस है या विभत्स है? तो जहाँ अपने किसी इष्ट व्यक्ति के अगर दुख में हमारा मन भी दुखी होता है, उनके अनिष्ट की आशंका से मन में क्षोभ, दुख का संचार होने लगता है, तब वहाँ पर हमारे लिए करुण रस की निष्पत्ति होती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रसास्वादन हेतु उचित वाक्य है। किसी रस से भरा, किसी विषय में मस्त रहना, किसी रस का उपभोग करना, किसी बात में रुचि लेना। तो जो हम रसास्वादन कहते हैं यानी कि रस का हम उपयोग करते हैं, तो यहाँ होगा रस का उपभोग करना, उसे ही रसास्वादन कहते हैं। पदार्थ के तत्व में भी अगर हम उसका स्वाद महसूस करते हैं तो हम उस आम के रस को या उसी फल के मिठास को महसूस करते हैं। वैसे ही यदि किसी कविता में उसके रस का आनंद लेते हैं तो मनोभावों को प्रस्तुत करने वाला रस का स्वाद होता है जिसका हम उपयोग करने लगते हैं।
अगले प्रश्न की ओर जाते हैं। जब रस के सभी संघटक तत्व, जब रस के सभी संगठक तत्व अपने विशिष्ट गुणों को त्याग कर सामान्य हो जाते हैं तो उस स्थिति को क्या कहा जाता है? क्या आनंदीकरण कहते हैं, क्या विलनीकरण कहते हैं, क्या रसापकरण कहते हैं या साधारणीकरण कहते हैं? तो साधारणीकरण कहा जाता है, यानी कि जितने भी संगठक, यानी कि स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, ये उसे घटक या तत्व या अंग हैं, जब अपने विशिष्ट गुणों को छोड़ देते हैं और उन गुणों को छोड़कर सामान्य हो जाते हैं तो उसे साधारणीकरण के नाम से पुकारा जाता है। ठीक है। रति नामक स्थायी भाव की व्युत्पत्ति किस रस से हुई है? करुण रस से कि वीर रस से कि श्रृंगार रस से कि इनमें से कोई नहीं? तो रति नामक स्थायी भाव की व्युत्पत्ति यानी कि किस रस में होती है? हमारे श्रृंगार रस में होती है, यानी इसका होगा ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अब आते हैं आगे। निम्न पंक्ति में कौन सा रस है? किलकत कान्ह घुटुरुन आवत, मणिमय कनक नंद के आंगन बिंब पकड़ीवे धावत। यहाँ कौन सा रस है? क्या वो अद्भुत रस है, क्या रौद्र है, क्या वीर है या वात्सल्य है? यहाँ पर फिर से बाल नटखट गोपाल श्री कृष्ण की बात की जा रही है। किलकत कान्ह यानी कि किलकारी लगाते हुए कान्हा, घुटरुनु आवत घुटनों के बल चलते हुए आ रहे हैं। मणिमय कनक नंद के, मणिमय कनक नंद के यानी कि जो नंद बाबा के आंगन में मणि के समान दमकते हुए एक आंगन बिंब करीबे धावत, यानी कि जब वो कृष्ण जब चलते हैं घुटनों के बल तो सूर्य की रोशनी से उनका जो प्रतिबिंब है वह जमीन पर चलने लगता है। तो वह क्योंकि छोटे हैं, जैसे ही घुटने के बल किलकारी मारते हुए आते हैं तो इतने अच्छे प्रभाव से जो उनका प्रतिबिंब उस नंद बाबा के आंगन में दिखाई देता है, उस प्रतिबिंब को पकड़ने के लिए आंगन भर में वो घुटनों के बल दौड़ने लगते हैं। यहाँ पर भी हमारे लिए वात्सल्य रस का प्रभाव जो है वो देखने को मिलता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रौद्र रस की निष्पत्ति का कारण क्या है? क्या वो निर्वेद है, क्या वो रति है, क्या वो क्रोध है या भय है? हाँ जी, रौद्र रस की निष्पत्ति कब होती है? जब क्रोध उसके अंतर्गत पाया जाता है। तो क्रोध नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से मेल होता है तब वहाँ रौद्र रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है? शांत रस की उत्पत्ति कब होती है? संसार से वैराग्य हो जाने पर, क्रोध भाव दर्शाने के बाद, घोर विनाश के पश्चात या भय की स्थिति उत्पन्न हो जाने के बाद। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमारे लिए शांत रस की निष्पत्ति उत्पत्ति कब होती है? जब संसार से वैराग्य उत्पन्न हो जाता है कि यह संसार कुछ नहीं, खिन खारा खिन मीठ, आज मंड देखा मंड पे काल मसाने दीठ कहता है। तो वहाँ पर हमारे लिए शांत रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर।
वाक्यम रसात्मकम काव्यम, यह कथन किस ग्रंथ का है? क्या नाट्यशास्त्र का है, कि सती नाट्य दर्पण का है, कि साहित्य दर्पण का है, या श्रृंगार प्रकाश का है? रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम, ठीक है, तो वाक्यम रसात्मकम काव्यम कह रहा है तो घुमाने का प्रयास किया है और इस साहित्य दर्पण में विश्वनाथ के द्वारा कहा गया है, ठीक है ना। तो विश्वनाथ के द्वारा साहित्य दर्पण में कहा गया है कि रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर और, और क्या कहता है, निम्न पंक्तियों में कौन सा रस है? सिर पर बैठियो काग आंख दो खात निकारत, खींच ही जीभ ही सियार अति आनंद उर धारत। यहाँ कौन सा रस है? क्या भयानक रस है, क्या अद्भुत रस है, कि विभत्स रस है, कि वीर रस है? तो कह रहा है सिर पर बैठियो काग कि युद्ध भूमि पर जब युद्ध खत्म हो जाता है तो जीता हुआ जो सरकार है या जो जीता हुआ जो शासक है वह वहां से चला जाता है और युद्ध भूमि पर जो पराजित या मृत शरीर है उनका शव वहां पर पड़ा होता है। ऐसी परिस्थिति में उनके शवों को ले जाने वाला कोई भी वहां नहीं होता। इस परिस्थिति में उस शव को देखने वाले लोग कहते हैं कि सिर पर बैठो काग, कि सिर पर बैठा हुआ है कौवा और दोनों आंखों को निकाल कर खा रहा है, खींचे ही जीभ ही सियार, और उसी शव को जो आपके जो पड़े हुए हैं उसी शरीर के सियार जो है अपने उसके खींच कर अपने जीभ से उसका खा रहा है मांस को, जांघ के मांस को नोच नोच कर खा रहा है और कुल मिलाकर अति आनंद का जो रूप है वो देखने को वहां पर मिल रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे उन जीव जंतुओं को वहां पर एक भोज के लिए, दावत के लिए निमंत्रित किया गया है, जहां एक ही लाश पर सिर पर बैठकर कौवा तो जांघ के मांस को नोचने वाला सियार है, कीड़े बिलबिला रहे हैं अगर कह रहा है, सड़ांध उत्पन्न हो रही है, रक्त बह रहा है कहते हैं, उससे भी सड़ने की बदबू आ रही कहते हैं। तो इन सब को सुनकर घृणा और जुगुप्सा का भाव उत्पन्न होता है और यह उदाहरण हमारे लिए विभत्स रस का उदाहरण जो है वो बन जाता है। और इस तरह हमारे आज के इस लेक्चर वीडियो में रस के तीसरे भाग जो है वो कंप्लीट होते हैं। तो एक बार थोड़ा सा शॉर्ट तरीके से सबको समझने का प्रयास करते हैं कि रस युक्त वाक्य को ही काव्य कहा जाता है। रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम, रस को काव्य की आत्मा मानी जाती है। यानी कि साहित्याचार्य कहते हैं कि किसी भी काव्य जिसके दो पक्ष होते हैं, दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य, यदि उसको पढ़ने सुनने देखने के बाद पाठक, दर्शक और श्रोता जिस आनंद का अनुभव करता है उस आनंद रूपी अनुभव को ही रस कहा जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी का कहना है कि द्विवेदी जी कहते हैं कि अलंकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम ही कविता है और सादगी, असलियत, जोश से समन्वित रचना को ही काव्य कहा जाता है। श्याम सुंदर दास, जैसे कि मैंने बताया है कि काव्य वह है जो हृदय में अलौकिक आनंद और चमत्कार की सृष्टि कर देता है। और भारतीय काव्य शास्त्र में से विभिन्न प्रकार के जो संप्रदाय हैं उनमें से रस संप्रदाय को सबसे प्राचीन सिद्धांत और रस संप्रदाय का सबसे प्राचीन रूप माना जाता है। यानी कि विशद और प्रामाणिक विवेचना में भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में उपलब्ध है, जिसमें उन्होंने कहा है कि रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम। यह जो विश्वनाथ ने कहा था, जो अपने उनकी एक किताब में मानी जाती है, और आचार्य विश्वनाथ ने इसकी रचना जो वाक्य है उसे अपने एक ग्रंथ में कहा गया, कहा था। और भरत मुनि के अनुसार कहा जाए तो रस संप्रदाय को सबसे प्राचीन संप्रदाय माना जाता है। तो किसी भी काव्य की जो साहित्य को पढ़ने, सुनने, देखने के बाद जिस आनंद का अनुभव पाठक, दर्शक और श्रोता करता है तो उसे ही हम रस के नाम से पुकारते हैं। और देखा जाए तो रस से संबंधित सारे तत्व में देखा जाए तो रस वेदांतर स्पर्श शून्य माना जाता है। रस अखंड होता है, सहृदय यानी जिसके मन में वो भाव जाग रहा है, तो विभाव अनुभाव संचारी भाव के अलग-अलग अनुभूति न होकर सामूहिक तौर पर जिसका अनुभव किया जाता है, उस सामूहिक अनुभव से जो स्थायी भाव की जागृति होती है उससे संबंधित ही रस का निष्कासन होता है। रस को स्वप्रकाश और चिन्मय का रूप माना जाता है। रस को ब्रह्मांड का यानी कि रस को ब्रह्मानंद सहोदर माना गया है। साहित्य दर्पण में आचार्य विश्वनाथ के द्वारा जब रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम कहा गया तो आचार्य विश्वनाथ ने फिर कहा कि रस को ब्रह्मानंद सहोदर के रूप में माना जाए। रस का अनुभव जो है वो अलौकिक चमत्कार के समान माना जाता है। रस को कुछ आचार्य सुख प्रदान करने वाले तो कुछ आचार्य जो है वो दुख प्रदान करने वाले मानते हैं। मूलतः रस एक स्वाद है, अस्वाद पदार्थ नहीं है, फिर भी व्यवहार में रस का स्वाद लिया जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है। ऐसे गौण रूप से इसके प्रचलन मौजूद है, इसलिए रस अपने रूप के अनुसार जाना जाता है। यदि सुख का अनुभव कर रहा है तो श्रृंगार में संयोग है, दुख का अनुभव कर रहा है तो श्रृंगार में वियोग है। यदि वो सहानुभूति है तो करुण रस है, यदि छोटे के प्रति प्रेम है तो वह हमारे लिए वात्सल्य रस बन जाता है। जहाँ निर्वेद है वहाँ पर शांत रस है और भक्ति की धारा बहती है वहाँ भक्ति रस का निर्वाह जो है वो होने लगता है। इसलिए देखा जाए तो हम इस रसों में से मानेंगे कि जहाँ नायक नायिका का संपूर्ण वर्णन हो कि यहाँ पर अगर विशेष प्रभाव से देखा जाए तो वहाँ पर हमारे लिए आपके श्रृंगार रस होते हैं। यानी कि इसकी परिभाषा के तौर पर कह सकते हैं कि किसी भी काव्य में यदि पढ़ते समय रति नामक स्थायी भाव का विभाव अनुभाव संचारी भाव से मेल होगा, तब वहाँ हमारे लिए आपके जो है जिस रस की निष्पत्ति होगी वो हमारे लिए श्रृंगार रस होगा। कहने का मतलब इस रस के चार अंग हो जाते हैं जहाँ स्थायी भाव है। तो रति नामक स्थायी भाव से श्रृंगार रस होगा, यानी कि आपकी परिभाषा मैं दो वीडियो से लगातार बता रही हूँ कि एक ही होगी। खाली स्थान नामक स्थायी भाव का जब विभाव अनुभाव संचारी भाव से मेल होगा तो खाली स्थान नामक रस की निष्पत्ति होगी। अब जो खाली स्थान जगह है वहाँ स्थायी भाव और खाली स्थान रस में उस स्थायी भाव से प्रभावित रस का निष्कासन होगा। तो स्थायी भाव अगर जिनकी संख्या की बात की जाए तो आज की वीडियो में मैंने बताया था आचार्य मम्मट के अनुसार नौ प्रकार के स्थायी भाव थे। आचार्य भरत मुनि केवल आठ प्रकार के स्थायी भाव मानते थे, लेकिन आधुनिक आचार्यों के द्वारा आपके दो स्थायी भाव और बढ़ा दिए और वर्तमान में ग्यारह प्रकार के स्थायी भावों से ग्यारह प्रकार के रस का निष्कासन जो है वो माना जाता है। ठीक है, स्थायी भाव को जागृत कराने वाले कारक में हमारे लिए आते हैं विभाव। विभाव यानी कि रस को उदित और उद्दीप्त करने वाले कारक तत्व को, स्थायी भाव को जागृत कराने वाले कारक को ही विभाव कहा जाता है, जिसके दो पक्ष हैं, आलंबन और उद्दीपन। आलंबन में है आश्रय, जिसके मन में भाव जागता है, और आपके विषय, जिसको देखकर वो मन में भाव जागता है। ठीक है, और उद्दीपन वो माहौल होते हैं जिसके द्वारा वो भाव जो है वो जागते हैं। उद्दीपन के लिए विषयनिष्ठ उद्दीपन और आपके बाह्य उद्दीपन देखने को मिलते हैं। शारीरिक चेष्टाएं, हाव भाव जो होते हैं वह विषयनिष्ठ उद्दीपन कहलाते हैं और प्राकृतिक वातावरण, माहौल जो होते हैं वो बाह्य उद्दीपन की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, और इसी तरह मनोभावों को जो अनुभव किया जाता है उन मनोभावों को शारीरिक चेष्टाओं के द्वारा आलंबन के उत्पन्न रसों को प्रस्तुत करने के लिए शारीरिक हाव भाव, मानसिक हाव भाव, वाचिक हाव भाव और क्रियाकलाप से जब उन्हें प्रस्तुत किया जाता है तो उन्हें ही अनुभव कहा जाता है। अनुभाव यानी कि विभाव के द्वारा जो हम बाद में महसूस करते हैं उसे ही उन भावों को अनुभाव कहा जाता है। भावों का अनुसरण करने वाले को ही अनुभाव कहते हैं। अनुभावो भाव बोधक कहता है, यानी कि भाव का बोध कराने वाले अनुभव को ही अनुभाव कहा जाता है। शारीरिक चेष्टाओं के द्वारा यदि हम उसका अनुभव करते हैं तो कायिक अनुभव कहलाता है, यानी कि कटाक्षपात करना, आंखों के इशारे करना, हाथ से इशारा करना, सांसों का ऊपर नीचे होना, भवों का संचालन करना, आलिंगन करना, चुंबन करना, ताली पीटना, ये जानबूझकर किए जाने वाले प्रयास होते हैं। और कहते हैं कि ये जो प्रयास है वो काया यानी शरीर के संचालन के द्वारा किए जाते हैं, जानबूझकर।
इसलिए इसे कायिक अनुभव कहा जाता है। सात्विक अनुभव मन के अंदर के ऐसे अनुभव होते हैं जिन्हें सात्विक भाव कहा जाता है। ये चेष्टाएं हम करते नहीं हैं, अपने आप हमारे शरीर में यह दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि हम इसे रोक भी नहीं सकते। जैसे इनकी संख्या आठ है। हम रोमांचित हो जाते हैं, हम कांपने लगते हैं, हमारा पसीना छूटने लगता है, हम जो है रास्ते में डगमगाने लगते हैं, हमारी आवाज़ जो है रुंध जाती है, स्वरभंग हो जाती है, आंखों से आंसू निकलने लगते हैं और वैवर्ण यानी कि चेहरे का रंग फीका हो जाता है। हम स्तब्ध हो जाते हैं, बिल्कुल ही जड़ पदार्थ की तरह हो जाते हैं, चेतना शून्य हो जाते हैं कि दिमाग काम नहीं करता। हम अगर चाहें तो इन भावों को हम रोक नहीं सकते, इसलिए सात्विक अनुभव के नाम से इसे पुकारा जाता है। जैसे शेर को देखकर हम बिल्कुल से डर जाते हैं, स्तब्ध हो जाते हैं, भयानक चीज़ों को सुनकर हम पूरी तरह से हमारे चेहरों का रंग उड़ जाता है, तो यहाँ हमारे लिए सात्विक अनुभव होते हैं। इसी तरह वाचिक, जब हम बोलकर अपने अनुभव को बताते हैं, जैसे कि हास्य रस की निष्पत्ति होती है तो जोर जोर से ठहाके लगाने लगते हैं। जब हमें कोई दुख होता है तो विलाप करने लगते हैं, रोने लगते हैं। और इस तरह देखा जाए तो ये आपके वाणी के माध्यम से, वाचिक माध्यम से मानसिक अनुभव को बताने का प्रयास किया जाता है। जब हम आवाज़ के द्वारा जब डर जाते हैं तो चीख पुकार करने लगते हैं। अगर इस रूप में देखा जाए तो सब हमारे लिए वाचिक अनुभव कहलाते हैं। इसके अलावा आहार्य अनुभव माना जाता है, जिसमें नायक और नायिका की बात की जाए तो पात्र के अनुसार यानी कि जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं उनकी वेशभूषा, उनके अलंकार को धारण करा के देश काल या माहौल के द्वारा जो हमें अनुभव कराना चाहता है। अब युद्ध भूमि का वर्णन होता है और युद्ध भूमि का वर्णन हो रहा है और वहाँ युद्ध पर जाने वाले अगर कैरेक्टर्स हैं, अगर उनके हाथ में गदा, तलवार, कृपाण, कटार, भाला कुछ नहीं है तो वह बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। दूसरी प्रकार अगर उसका देश का यानी कि स्टेज पर परफॉर्मेंस किया जा रहा है और ना तो वहाँ पर साउंड साउंड क्वालिटी है, ना यहाँ पर युद्ध भूमि का कोई चित्र दिखाया जा रहा है, तो किसी प्रकार से युद्ध का वर्णन है ऐसा हमारे मन में प्रभाव उत्पन्न नहीं होगा। कुछ साउंड क्वालिटी साउंड क्वालिटी होती है, इन सब के आधार पर जब उसे समझाने का प्रयास किया जाता है तो आहार्य अनुभव कहा जाता है। और ये कायिक, सात्विक, वाचिक और आहार्य अनुभव, इसका प्रयोग जो है वो भानुदत्त जैसे आचार्य के द्वारा किया गया है। और व्याभिचारी और संचारी भाव यानी कि भरत मुनि के अनुसार इसके तैंतीस संख्या मानी गई थी, जो मैंने आपको बताया था। और इस आधार पर देखा जाए तो जहाँ सहृदय के हृदय में स्थित रति नामक स्थायी भाव का विभाव अनुभव संचारी भाव से मेल होता है, तब वहाँ श्रृंगार रस की निष्पत्ति होती है। यानी नायक और नायिका के स्त्री और पुरुष के प्रेम पूर्ण चेष्टाएं, उनकी क्रियाकलाप, उनकी श्रृंगारिकता का वर्णन होता है तो श्रृंगार रस होते हैं, जिसके दो पक्ष हैं, संयोग और वियोग श्रृंगार।
दूसरी बात कि जहाँ हास्य नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से मेल होता है, वहाँ हास्य रस की निष्पत्ति होती है। यानी किसी की विचित्र वेशभूषा, विकृत आकृति, क्रियाकलाप, रूप रंग, वाणी व्यवहार को देखकर, सुनकर, पढ़कर हृदय में हंसी का संचार होने लगता है, तो वहाँ हास्य रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। जहाँ सहृदय के हृदय में स्थित आपके निर्वेद नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से मेल होता है, तब वहाँ पर हमारे लिए शांत रस की निष्पत्ति होती है। भक्ति, नीति, वैराग्य, धर्म, दर्शन, ज्ञान, तत्वज्ञान, सांसारिक नश्वरता का जहाँ उल्लेख हो वहीं शांत रस होते हैं। सहृदय के हृदय में स्थित जब करुणा और शोक नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से मेल होता है, तब वहाँ करुण रस की निष्पत्ति होती है। जहाँ किसी प्रियजन के इष्ट के कष्ट में, शोक में, दुख में, मृत्यु जनित प्रसंग का वर्णन हो, किसी प्रकार के अनिष्ट की आशंका हो, उसके फलस्वरूप हृदय में पीड़ा का संचार होने लगता है, वहाँ पर करुण रस की अभिव्यंजना होने लगती है। यह किसी वस्तु या प्राणी मात्र के प्रति कारुणिक भाव के उत्पन्न होने का कारण, इनकी दया और सहानुभूति जहाँ है वहाँ पर हमारे लिए करुण रस का निष्पादन जो है वो होता है। अब अगले की बात करते हैं जो है वीर। तो उत्साह नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से मेल होगा, तब वहाँ पर हमारे लिए वीर रस की निष्पत्ति होती है। जहाँ हृदय में उमंग, उत्साह, जोश, उग्रता आदि भावों को उत्पन्न करने वाले प्रसंग का वर्णन हो या किसी घटनाक्रम का उल्लेख हो, वहाँ ही वीर रस की निष्पत्ति होती है। यह भाव शत्रुओं के प्रति विद्रोह, अधर्म और अत्याचार के नाश और असहायों के कष्टों से मुक्ति दिलाने के लिए प्रभावित तत्वों का विशेष विवेचना इसमें की जाती है। जहाँ पर सहृदय के हृदय में स्थित क्रोध नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से मेल होता है, तब रौद्र रस की निष्पत्ति होती है। जहाँ पर किसी असह, असहनीय वचन, अपमानजनक क्रियाओं के फलस्वरूप हृदय में क्रोध का संचार उत्पन्न होने लगता है, तो वहाँ रौद्र रस की निष्पत्ति होती है। इसकी अभिव्यंजना किसी प्रिय या श्रद्धेय व्यक्ति के प्रति अपमानजनक या असहनीय या अशोभनीय कार्य अगर किसी दूसरे के द्वारा किया गया है तो उसमें गुस्से का, क्रोध का संचार होता है, तो वहाँ रौद्र रस की निष्पत्ति होती है। भय नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से जब मेल होगा तो भयानक रस की निष्पत्ति होती है। जहाँ पर भयानक वस्तुओं या दृश्यों का प्रत्यक्षीकरण हो, उनके स्वरूप, उनका दर्शन हो या घटना का उल्लेख हो, तो मन में डर, भय का संचार होने लगता है, तो भयानक रस की निष्पत्ति वहाँ पर होने लगती है। इसी तरह जब सहृदय के हृदय में स्थित घृणा या जुगुप्सा नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से मेल होता है, तब वहाँ विभत्स रस की निष्पत्ति जो है वो होती है। किसी अप्रिय, अरुचिकर, घृणास्पद वस्तुओं का, पदार्थों का, प्रसंगों का वर्णन हो या उनका दर्शन हो, तो वहाँ पर विभत्स रस की अभिव्यंजना पाई जाती है।
जहाँ सहृदय के हृदय में स्थित विस्मय नामक स्थायी भाव का विभाव अनुभाव संचारी भाव से मेल होता है तो अद्भुत रस की निष्पत्ति होती है। जहाँ पर अलौकिक क्रियाकलाप, अद्भुत आश्चर्यजनक वस्तुओं को देखकर विस्मय या आश्चर्य के भाव की जागृति होती है, वहाँ अद्भुत रस पाया जाता है। ठीक है, इसी प्रकार वत्सल नामक स्थायी भाव का जब विभाव अनुभाव संचारी भाव से मेल होगा तो वात्सल्य रस की निष्पत्ति होगी। अपने से छोटे के प्रति स्नेह और प्रेम की अभिव्यंजना जहाँ होती है वहाँ वात्सल्य रस होता है। जो आपके अपने से छोटे बच्चे हैं उनकी कौतुक क्रीड़ा, उनका कोलाहल, उनका जो शरारतीपन होता है, उनकी जो बाल नटखट लीलाएं होती हैं, उनकी तुतली जबान होती है, उनका खेलना रूठना, हर प्रकार से जब प्रेम में ममता और आपके वत्सल का प्रभाव हो तो वात्सल्य रस पाया जाता है। और जहाँ पर धर्म से संबंधित आध्यात्मिक बातों का उल्लेख हो वहाँ भक्ति रस होता है। आराध्य देव के प्रति श्रद्धा भक्ति का भाव और उसकी अभिव्यंजना जो है भक्ति रस में पाई जाती है। और इस तरह देखा जाए तो इन रसों में से उदाहरण के तौर पर अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पर हम कह सकते हैं जैसे कि आपका देखन मिस मृग विहंग तरु फिरती बहोरी बहोरी, निरख निरख रघुबीर छवि बड़ी प्रीति न थोरी, अथिक सनेह देह भर भोरो सहद सही जुत चित्त चकोरी, लोचन मग राम ही उर आने दिन्हे पलक कपाट सयानी। या फिर हम कह सकते हैं कि बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाई, सौह करे भौहिनी हंसे, अरे दैन कहे नट जाई। ये हमारे लिए संयोग श्रृंगार का उदाहरण पाया जाता है। और वियोग श्रृंगार की बात अगर की जाए तो वियोग श्रृंगार में कह सकते हैं कि निस दिन बरसत नैन हमारे, सदा रहत पावस ऋतु जब से श्याम सिधारे। इसके बाद यदि हम यहाँ पर शांत रस के उदाहरण की बात की जाए तो हम कह सकते हैं माटी कहे कुम्हार से तू क्या रौंदे मोए, एक दिन ऐसा आएगा मैं रौंदूंगी तोय। यह संसार कुछ नहीं खिन खारा खिन मीठ, काल ही देखा मंडपे आज मसाने दीठ। इसके अलावा अगर हम करुण रस की बात कहें तो कह सकते हैं अभी तो मुकुट बंधा था मात, हुए ही थे कल हल्दी के हाथ, हाय रुक गया यह संसार बना सिंदूर अंगार। हास्य रस की बात की जाए तो हम कह सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पर कहा जा सकता है कि तंबूरा ले मंच पर बैठे प्रेम प्रताप, साज मिले पंद्रह मिनट घंटा भर आलाप, घंटा भर आलाप राग में मारा गोता, धीरे धीरे खिसक रहे थे सारे श्रोता। कि कहा बंदर ने बंदरिया से अरे चलो नहाए गंगा, बच्चों को छोड़ो घर में होने दो हुड़दंगा। वीर रस की बात की जाए तो हम कह सकते हैं साजी चतुरंग सैन अंग में उमंग धारी, सरजा शिवाजी जंग जीतन चलत हैं। और इसी प्रकार हम कह सकते हैं आपके आपके एग्जाम्पल के तौर पर कह सकते हैं कि आज हिमालय की चोटी से फिर हमने ललकारा है, दूर हटो ए दुनिया वालों हिंदुस्तान हमारा है।
रौद्र रस की बात की जाए तो श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, सब द्वेष भूलकर अपना करतल युगल मलने लगे। और भयानक रस की बात की जाए तो हम कह सकते हैं कि आपके एग्जाम्पल में उधर गरजती सिंधु लहरिया कुटिल जाल के जालों सी, चली आ रही फेन उगलती फन फैलाए ब्यालों सी। विभत्स रस की मांस की बात की जाए तो अभी आपको उदाहरण बताया था कि सिर पर बैठियो काग आंख दो खात निकारत, खींचते जीव ही सियार अति ही आनंद उर धारत, गिद्ध जांघ के मांस खोदी खोदी के मांग उसारत है, स्वान अंगुरनी काटी के टीके विचान विचारत है। इस तरह आपके विभत्स रस का उदाहरण होगा। अद्भुत रस की बात देखा जाए तो अद्भुत रस में कह सकते हैं एग्जाम्पल में, दिखरावा निज माता ही अद्भुत रूप अखंड, रोम मो रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड, अनगिनत रवि शशि शिव चतुरानन, बहु गिरि सरित सिंधु मही कानन, तनु पुलकित मुख बचन न आवा, नयन मुंदी चरणन सिर नावा। जब यशोदा मैया कृष्ण का मुख खुलवाती है, जब वो मट्टी खा के आते हैं तो जब उनके मुख को यशोदा मैया खोल कर देखती हैं तो अखंड ब्रह्मांड नजर आता है और वह इतनी आश्चर्यचकित हो जाती है कि यह छोटे से बालक के मुख के अंदर किस प्रकार आपके अखंड ब्रह्मांड जो है दिखाई देते हैं। उनका रोम रोम जो है उसमें कोटि ब्रह्मांडों को देखकर जो है वो रोम रोम जो है वो पुलकित हो जाता है। जहाँ पर रवि, सूर्य, चंद्र जैसे हर एक रूप देखने को मिलते हैं और चतुरानन विष्णु का वहाँ पर एक साक्षात दर्शन उन्हें होता है। और जब उन्हें देखती हैं तो बिल्कुल वचनबद्ध होकर, करबद्ध होकर उनके सामने नतमस्तक हो जाती हैं। यहाँ पर अद्भुत रस का उदाहरण देखने को मिलता है। इसके बाद अगर हम वात्सल्य की बात की जाए तो आपको उदाहरण बताने की ज़रूरत ही नहीं है और इसी प्रकार भक्ति रस का भी उदाहरण बताने की ज़रूरत है। फिर भी यदि देखा जाए तो यदि हमारे द्वारा कहा जाता है कि जसुदा हरि को पालना झुलावे, हलरावे दुलरावे, जोई सोई कछु गावे, मेरु लाल को आरू निंदरिया, काहे ना आनी सुनावे, तू को नहीं बेगही आवे ताको कान्ह बुलावे। अगर वात्सल्य रस के उदाहरण की बात की जाए तो हम ले सकते हैं कि कौशल्या मैं तेरी तू मेरा राम, तेरी यशोदा में तू मेरा श्याम, आरी रारी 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 लारी लारी रारी रारी। यहाँ पर हमारे लिए वात्सल्य रस होगा। और इस तरह भक्ति की भावना है, है ना, भक्ति की भावना है। और अगर कहता है श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुणम, नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम। और इस तरह हमारे लिए भक्ति रस, वात्सल्य रस की जो दो संख्या बढ़ी है और नौ रस के साथ में आज वर्तमान में ग्यारह प्रकार के रस माने जाते हैं। तो मेरे द्वारा आपके इस लेक्चर वीडियो के माध्यम से तीन पार्ट में सेंटीमेंट यानी रस के हर एक पक्ष को बहुत गहराई से बताने का प्रयास किया है। विथ एग्जाम्पल्स मैंने एमसीक्यू बताने की कोशिश की है और उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से वो समझ में आई होंगी। आने वाले वीडियो में इसी रस को जगाने वाले जो प्रभाव हैं, जिसके माध्यम से कविताओं के सौंदर्य बढ़ते हैं, आखिर उसे क्या कहा जाता है, तो हम यहाँ पर से पढ़ने वाले हैं आने वाले लेक्चर वीडियो में अलंकार को, जो हिंदी साहित्य का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष माना जाता है। तो उस अलंकार को इसी माध्यम से समझने के लिए आपको करना होगा थोड़ा सा इंतज़ार, और इंतज़ार अगर करते हैं तो चीज़ें समझ में आने के लिए बहुत खूबी से उसकी तैयारी आपके लिए हमारे द्वारा की जाती है, ताकि किसी भी पक्ष में आपको कोई भटकाव महसूस ना हो। तो आने वाले वीडियो में अलंकार के भाग एक को लेकर मैं फिर से आपके सामने उपस्थित होंगी। तब तक लेती हूँ आपसे विदा। आप बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।